पाकिस्तान की जेल से निकल कर मत प्रदेश के दमू तक पहुचने वाले बारेलाल की ये कहानी है कैसे वो पाकिस्तान पहुचा और वापस इंदोस्तान की तरफी पर आया और पहुचा अपने प्रदेश के काउं में तरसल बारेलाल आदिवासी नाम का शक्स जो है 2017 में अपने घर से कायब हो गया था परिवार मालों ने शुरुवात में जब कुछ समझ नहीं आया तो पास के नौटा थाने में शिकायद दर्ज कराई पुलिस भी कुछ पता नहीं लगा पाई फिर वक्त आता है 2019 का जब पाकिस्तानी मेडिया रिपूर्स में एक शक्स की तस्वीर छपती थे वो तस्वीर बारेलाल की तस्वीर थी तोर पर उसके पहचान होती है और उसके बार शुरू होती है बारेलाल की रहाई की कोशिश है के इंद्री मंत्री पहलाज भठे वो तक काली मंत्री कमलाज कोशिश करते हैं उदेश मंत्राले तक ये आवास पहुचाई जाती थे कि कैसे भी बारेलाल की रिहाई मुम्किन कराई जाए और सरकार सक्रिय हो जाती है बारेलाल को वापस लाने के लिए अब कोशिशे रंग लाई है बारे लाल अपने घर पहुंच चुका है अटारी बॉर्डर से बारे लाल को सौपा गया पाकिस्तान की द्रब से भारत को और यहां से दमों पर शार्ची पहुंचा था था ले ने वापस लेकर आया दमों है अब बापसी पर घर वाले खासे कि तीन साल के बाद 2019 दिसंबर मैंना पता चलो पुलिस के जरीए कि पत्रकार अब कि द्वारा पत्रकार भी आए कि मतलब फोटू में मूबाइल में बड़ सा फोटू देखा है उड़के जो बारे लाले आए तो घर को ने भी मतलब पहिचान करी कि हो बारे लाले और मुहल अब है दो हुजार एकाइस में कारवाई चालो रही हमने मतलब इस्ताहि जाती भी थाने में अपने जाती देवे के बाद में जून में थाने से होना हमाईते के अपनों हम्रे सर चल दे हैं जो ठीक है तो जो टिना में टिरेन से पोच गया हमरे सर अमरे सर कुगत्वी के बाद में पंजाब चुआपी गया होते से फुलिस बारे भी थे साथ में देख जा तो उनके जरिये और भार सरकार के जरिये हमरा भाई आज अपने दमों जेले और मद्द्रदेश्त में है ज अब जो अब अब जो बताते हैं कि कैसे बता चला और कैसे जो रहाई है वो मुंकिर हुई और कैसा यह सफर था वापसी का सुनिया थाना नोटा स्यत्रांतर ग्रामें पट्टी सिस्पूर यहां का एक बारेलाल आदिवासी नाम का यूवक है जिसकी उमर करीब 40 वर्ष है यह मांसी रूप से थड़ा अर्द्विक्षित था और नॉवंबर 2019 में यहां से पाकिसान चला गया था तस समय उसकी काफी सर्चिं की गई थी और बड़ा हिलेटेट मुद्दा रहा था बाद में पता चला कि पाकिस्तान चला गया था तो भारत सरकार के प्रयासों से और जो निरंतर जो कारवय की गई है तो अफिक्षित कारवय के उपरांथ यह वापस बागावाडर पर आया था हमें अभी हाली सुचना प्राप्सुई थी कि यह पाकिस्तान से बागावाडर वापस आ गया है निमान सार कारवय की उपरांथ उसके परीजनों को सुचित किया गया परीजनों के साथ पुलीस कर्मेचारी भी गया था और उसको बागावाडर से विधिवत जो वहां की कारवय संपन की जाती है व 2017 में ये शक्स लायब हो गया था लेकिन बताया ही जाता है पाकिस्तान पहुंचने की दुआ कि मन्योगरी पाकिस्तान तक कैसे पहुंच गया कि 2017-2019 के बीच में सबाल उठीका कहा था बारेलाल की लेकिन जो रिपोर्स उस दौर के मिलती वो बताती है कि 2019 में बहावलपुर मे पाकिस्तान की पुलिस ने पकड़ा था आतंगी समझ के बारेलाल और एक शक्सोर था विवक भारती प्रशान पा, उसको पकड़ा था शुरुआत में पाकिस्तान की पुलिस ने आतंगवादी समझा लेकिन बारेलाल की मांचे खालग खराब थी तो बाद में इस महँच में आ गया था कि यह आदकी नहीं है उसके बाद यह कोशिश शुरू की भारा सरकार ने जो कोशिश की और यह कोशिश अब रंग लाई है तीस मदने बाद आखरकार बारेलाल अपने धर्ती पर वापस आया बहादपुल की जेल से निकल कर बारेलाल पहुंचा मतप्रदेश के दमों के अपने गाउं 25 शिश्पुर जिहां 25 शिश्पुर वो गाउं जहां करेने वाला है बारिलाल और यहीं से वो गायब हुआ था घरवालों को पुपी नहीं थी लेकिन पाकिस्तान की जेल से मतप्रदेश के दमों तक का यह सफर अपने आप म पड़ी कहानी है संघर्ष आप देखते रहे हैं अब तक दमों से आप तक इकवर पहुंचा ही हमारी सवाता शान्तुन भरत में